गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का अविनाश ट्यूटोरियल में स्वागत है, वेलकम. और जैसे केमिस्ट्री हम लोग लास्ट क्लासेस में रासायनिक जो ऑक्सीडेशन रिएक्शन था और रिडक्शन रिएक्शन था उसको हम लोगों ने समझा था। आज की क्लासेस में हम लोग रासायनिक समीकरण को कैसे बैलेंस करें, किस छोटे से ट्रिक से इसको बैलेंस करें, इस चीज़ को हम लोग यहाँ पर सीखेंगे। जैसे पहला एग्जाम्पल जो हमारे पास है वो पहले एग्जाम्पल को पहले देखते हैं। यहाँ पर Mg आपका HCl से रिएक्शन कर रहा है और MgCl2 और H2 बना रहा है। तो इस टाइप के रिएक्शन में बैलेंसिंग करने के लिए, संतुलन करने के लिए सबसे पहले आप जो छोटा सा ट्रिक्स है उसको अप्लाई कीजिए। आप कोशिश कीजिए कि ऐसे परमाणु या एटम को फाइंड आउट कर लेना, निकाल लेना जिसका प्रयोग कम मात्रा में हुआ। जैसे कि यहाँ Mg ले सकते हैं, यहाँ Mg ले सकते हैं। शुरुआत ऐसे कीजिए, ऑक्सीजन हाइड्रोजन अगर आते हैं रिएक्शन में तो उनको लास्ट में लीजिए, पहले उन परमाणु एटम को लीजिए जिसका प्रयोग कम हुआ है। तो पहले हम Mg को लेते हैं। यहाँ पर आपका Mg1 है, यहाँ पर Mg1 है। नेक्स्ट हम लोग लेते हैं क्लोरीन को। क्लोरीन यहाँ वन है, क्लोरीन यहाँ टू है। तो देखिए अगर इसको बैलेंस करना है तो हम इसके नीचे कोई नंबर नहीं लिख सकते, हमें इसके नंबर को आगे लिखना होगा। जैसे यहाँ पर टू है तो अगर हम इस सपोज़ इसके आगे अगर हम लोग यहाँ पर टू लिख देते हैं तो इसका मतलब ये हो जाता है कि आपको हाइड्रोजन भी टू हो जाता है और क्लोरीन भी टू हो जाता है। तो अब इस रिएक्शन में देख रहे हैं कि आपका एम जी वन है, एम जी वन है, हाइड्रोजन टू है, यहाँ देखिए हाइड्रोजन भी टू है, क्लोरीन टू हो गया है, यहाँ भी क्लोरीन टू हो गया है। तो इस तरह से ये जो अभिक्रिया है ये आपकी बैलेंस हो चुकी है। अब थोड़ा सा बड़े जो अभिक्रिया है उसको हम लोग समझेंगे। आज की क्लासेस में टोटल फाइव पाँच उदाहरण लेंगे, एग्जाम्पल लेंगे और बैलेंसिंग करना सीखेंगे। अब इसमें देखें कैसे करें, जो बड़े अभिक्रियाएं होती हैं, रिएक्शन होता है, उसको बैलेंसिंग करना आप कैसे सीखते हैं। जैसे A L two C L three है, ये अभिक्रिया कर रहा है C A O H whole twice से और आपको बना रहा है A L O H whole thrice plus C A C L two दे रहा है। ये दोनों अभिक्रिया करके ये आपके प्रोडक्ट को दे रहे हैं। तो इसको बैलेंस करने के लिए जो छोटा सा ट्रिक्स है वो क्या है कि वैसे परमाणु को पहले ढूंढना जिसका प्रयोग कम मात्रा में हुआ है। तो आप ऑक्सीजन, हाइड्रोजन जो इस तरह के जो परमाणु हैं इनका बैलेंसिंग आप लास्ट में करें। पहले कोशिश करें सिंगल वाले जो दिए हों, जैसे एल्युमिनियम है, यहाँ एल्युमिनियम एक है, एल्युमिनियम एक है, बराबर हो गया।
यहाँ कैल्शियम भी एक है, कैल्शियम भी एक है, ये बराबर हो गया। तो अब हम लोग ले लेते हैं क्लोरीन को। यहाँ पर क्लोरीन आपका टू है और यहाँ क्लोरीन आपका थ्री है। तो अब क्या करें, तो क्लोरीन का ये थ्री और टू इन दोनों का लसा निकालते हैं, तीन और दो का लसा निकालते हैं, एलसीएम निकालते हैं, तो वो हमको सिक्स मिलता है। तो सिक्स के लिए हम क्या करें, यहाँ पर अगर हमने थ्री ले लिया है तो three into two chlorine six हो जाएगा। यहाँ कैल्शियम आपका थ्री हो जाता है। यहाँ पर क्या करेंगे, अगर हमने यहाँ टू ले लिया तो इस तरह से यहाँ two into three chlorine six हो जाता है। तो अब हम देख रहे हैं कि क्लोरीन जो है हमारा बैलेंस हो चुका है। एल्युमिनियम के पास आते हैं, यहाँ एल्युमिनियम आपका टू है, यहाँ एल्युमिनियम वन है, तो एल्युमिनियम को बैलेंस करने के लिए ये टू ले लेते हैं। तो अभी हमारा एल्युमिनियम क्लोरीन जो है वो बैलेंस हो चुका है। नेक्स्ट अब इस इक्वेशन को इसी को बढ़ाते हैं, क्योंकि यहाँ इसको भी ले सकते हैं, इसको भी ले सकते हैं, तो पहले इसी को ले लेते हैं। कैल्शियम यहाँ पर थ्री है, यहाँ कैल्शियम वन है, तो उसके लिए हमने यहाँ पर कैल्शियम को थ्री ले लिया। अब इसमें क्या चेंजिंग हुआ, यहाँ पर कैल्शियम तो थ्री हो गया, लेकिन ऑक्सीजन टू था और टू थ्री से मल्टीप्लाई हो गया तो ऑक्सीजन यहाँ पर सिक्स हो गया। अब यहाँ ऑक्सीजन देखते हैं, यहाँ ऑक्सीजन थ्री था लेकिन थ्री को टू से मल्टीप्लाई किया गया तो ऑक्सीजन आपका सिक्स हो गया। यहाँ हाइड्रोजन थ्री था, थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर दिया गया तो यहाँ पर हाइड्रोजन आपका सिक्स हो गया। यहाँ हाइड्रोजन देख रहे हैं गिवन टू है लेकिन थ्री से मल्टीप्लाई कर लिया है तो यहाँ हाइड्रोजन भी आपका सिक्स हो गया। अब ये जो केमिकल जो रिएक्शन है, अभिक्रिया है, वो दोनों साइड में बराबर हो चुकी है। तो हमने एक छोटे से परमाणु से उठाया और धीरे-धीरे आगे बढ़ते चले गए और लास्ट में वो दोनों प्रक्रियाएँ जो हैं, अभिक्रिया बराबर हो गई। अब तीसरे एग्जाम्पल को देख करके फिर समझते हैं। जैसे Fe है, एच टू ओ से रिएक्शन कर रहा है और इसके बाद F E three O four और एच टू बना रहा है, तो अगेन उसको पकड़ेंगे जो कम नंबर में यूज़ हुआ है, जैसे कि Fe ले लेते हैं, क्योंकि हमने बताया कि हाइड्रोजन ऑक्सीजन आप लास्ट में दीजिए, पहले वैसे परमाणु को लीजिए जिसका प्रयोग कम हुआ है। तो Fe यहाँ पर वन है, यहाँ Fe three है, तो इस जगह हम लोग थ्री कर लेते हैं। अब आते हैं ऑक्सीजन पे, यहाँ ऑक्सीजन आपका वन है, यहाँ ऑक्सीजन आपका फोर है, तो इसके लिए यहाँ पर फोर कर लें तो ऑक्सीजन हो जाता है फोर, ऑक्सीजन फोर बैलेंस, लेकिन हाइड्रोजन यहाँ पर फोर इंटू टू, हाइड्रोजन यहाँ पर एट है, यहाँ हाइड्रोजन टू है, तो आप यहाँ भी फोर ले लीजिए, जिससे हाइड्रोजन आपका एट हो गया। अब इस तरह से Fe दोनों साइड में तीन है, हाइड्रोजन दोनों साइड में एट है और ऑक्सीजन यहाँ पर भी आपका फोर है और ऑक्सीजन यहाँ भी फोर है। तो इस तरह से ये भी अभिक्रियाएँ आपकी बराबर हो गई। अब चौथे नंबर पे आते हैं।
इस चौथे नंबर की अभिक्रिया को देखते हैं, ये भी छोटी अभिक्रिया है। के सी एल ओ थ्री किसी कारणवश टूट करके के सी एल और ओ टू आपका बनाता है। तो यहाँ पर सेम देखते हैं, सबसे पहले देखेंगे जो कि बहुत कम बार में यूज़ होता है, जैसे कि पोटेशियम है, बैलेंस है, क्लोरीन है, बैलेंस है। ऑक्सीजन यहाँ थ्री है, ऑक्सीजन यहाँ टू है, तो थ्री और टू का जो एलसीएम होता है वो सिक्स होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर थ्री कर लेते हैं। थ्री इंटू टू सिक्स हो गया। इसके अकॉर्डिंग इसके यहाँ थ्री है तो ऑक्सीजन को सामने रख करके three into two oxygen six हो गया। लेकिन अब पोटेशियम दो हो गया, क्लोरीन दो हो गया, तो इसलिए हमने यहाँ भी दो कर लिया, जिससे कि पोटेशियम दो, पोटेशियम दो, क्लोरीन दो, क्लोरीन दो, ऑक्सीजन सिक्स, ऑक्सीजन सिक्स। अब ये अभिक्रिया आपकी बराबर हो गई। अब हम लोग आखिरी अभिक्रिया आज की क्लासेस में देखेंगे, ये नंबर फाइव को। नंबर फाइव जैसे आपके सामने है, एल्युमिनियम है, ये H two S O four से अभिक्रिया कर रहा है और इसके बाद A L two S O four का थ्राइस प्लस एच टू बना रहा है। तो इसको बैलेंस करने के लिए सबसे पहले वैसे परमाणु को लेंगे जिनका प्रयोग कम है, मतलब ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ करके बाकी परमाणु को पहले देखते हैं। यहाँ पर आपके पास एल्युमिनियम आपका वन है, यहाँ पर जो एल्युमिनियम है वो एल्युमिनियम आपका टू है। तो सबसे पहले आप एल्युमिनियम को ही ले लीजिए, टू है तो हमने यहाँ पर भी टू कर लिया, एल्युमिनियम हमारा बैलेंस हो गया। यहाँ हाइड्रोजन टू है, हाइड्रोजन टू है, बैलेंस है। ऑक्सीजन यहाँ फोर है, लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन कितना है, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व है। तो इसका मतलब इस ऑक्सीजन को भी ट्वेल्व होना है, तो हमने यहाँ पर थ्री कर लिया। अब ऑक्सीजन हो गया ट्वेल्व, यहाँ भी ऑक्सीजन हो गया ट्वेल्व। सल्फर यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर भी सल्फर आपका थ्री है। Aluminium two, aluminium two, hydrogen यहाँ पर सिक्स है, यहाँ हाइड्रोजन आपका टू है, तो आप इसके आगे थ्री दे दीजिए, हाइड्रोजन हो गया सिक्स। इस तरह से पांच उदाहरण, पांच एग्जाम्पल के थ्रू हमने ये समझा कि रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे किया जाए एक छोटे से ट्रिक्स के साथ। नेक्स्ट जो टॉपिक है इसका अगला, वो हम लोग अगली क्लासेस में सीखेंगे। Thank you.